तो आप सभी का प्रश्न है कि इस बार जो स्पेशल ड्राइव का मेरिट लिस्ट फर्स्ट जारी किए गए हैं और उसमें कटऑफ की बात करें तो बहुत हाई कटऑफ गए हुए हैं, यानी कि सौ में सौ कटऑफ गए हुए हैं। जितने भी स्टेट के हैं सभी के कटऑफ सौ में सौ गए। कुछ ऐसे स्टेट हैं जैसे नॉर्थ साउथ ये सब का वहाँ का छियानवे पंचानवे, लेकिन अधिकांश जो स्टेट हैं सभी जगह का सौ का सौ कटऑफ गए हुए हैं। तो बात आती है कि आखिरकार ये इतने परसेंट के स्टूडेंट कहाँ से आते हैं। तो चलिए जानते हैं कि ये सबसे बड़ी क्या है इसमें झोल। तो आज की इस क्लास में सबसे पहले इनका जानते हैं। सबसे पहले आप लोगों को बता दें, इसमें जो है इसमें आप लोग का फॉर्म जो भराया जाता है ये ऑनलाइन होती है और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का कार्य जो होता है ये ऑफलाइन होता है। और बता दें कि इस बार का जो है ये फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो जारी किए गए इनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का कार्य जो है ये सत्रह जुलाई तक रखा गया है। आप लोग जिनका भी सिलेक्शन हुआ है सत्रह जुलाई के अंदर आप लोग फॉर्म वहाँ पे जाके जो भी डॉक्यूमेंट्स में लगेंगे वो आप दे देंगे और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए ज़रूर जाएं। और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना होगा आगे आप क्लास में बने रहें। सबसे पहले जानते हैं कि इसमें जो है कट ऑफ हाई क्यों गई है। देखिए, ये जो ऑनलाइन फॉर्म भरते वक्त वहाँ जो है बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने अपना मार्क्स जो है बहुत ज़्यादा करके चढ़ा दिए हैं, अपलोड कर दिए हैं। इस कारण से कि ऑफलाइन जब भी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे वहाँ पे सेटिंग करके वो मैनेज कर लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होगा। और यदि किसी का ये पकड़ाए भी गए कि वो किसी कारणवश डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे अपलोड करते वक्त गलत दिए हैं तो उसे कानूनी प्रक्रिया के द्वारा उसे दंडित किया जाएगा। और आप लोग का जितने भी ऐसे अभ्यर्थी हैं सभी का इस बार जो है अगले बार भी डिजी लॉकर के माध्यम से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का कार्य होता है, जिसमें जैसे ही वहाँ पे आपका रोल नंबर और जैसे ही उसमें डालेंगे आपका नाम तो वो वहाँ पे ओरिजिनल जो टेंथ के मार्कशीट होते हैं वो वहाँ पे आ जाते हैं। तो इसमें आपको जो भी इस तरह के अभ्यर्थी हैं वो सावधान रहें और इसी के कारण इस बार जो है कटऑफ हाई गए हुए हैं, यानी कि सौ में सौ कटऑफ गए हुए हैं। यहाँ तक की बात करें जितने भी स्टेट के एग्जाम होते हैं, Bihar board, U P board, जितने भी हैं उनका यदि टॉपर की बात करें तो उनका भी सौ में सौ परसेंट नहीं होता है, यहाँ तक तो आप लोगों को पता ही होगा। लेकिन फिर भी सौ परसेंट कैसे आ जाते हैं? तो इन्हीं वो स्टूडेंट होते हैं जो अपना फर्जी मार्कशीट अपलोड करते हैं। तो वे अब सावधान रहें और उसका कानूनी प्रक्रिया के माध्यम से उसे दंडित भी किया जा सकते हैं। जो भी इस तरह के स्टूडेंट हैं, आपसे विनती है कि इस तरह का आप नहीं करें। जो भी वहाँ पे जेन्युइन स्टूडेंट हैं उनको कठिनाई होती है, तो आप लोग ये विनती है कि आप लोग से आप लोग इस तरह का जितने भी अभ्यर्थी हैं वो इस बार यदि आप लोग डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जाते हैं तो आप वहां से रिजेक्ट भी होंगे, साथ ही साथ वहां पे आपको कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। चलिए जानते हैं कि आप लोगों को जिनका भी सिलेक्शन हुआ है उन सभी को बहुत बहुत बधाई हो। और आपका सिलेक्शन के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आपको लेके जाना होगा डॉक्यूमेंट्स, बहुत अभ्यर्थी का कमेंट भी आ रहा था, तो चलिए आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको print out of selection list लेके जाना होगा। उसके साथ आपको वैलिड फोटो आईडी प्रूफ, यानी कि आप जिस जगह से है वहाँ का आधार कार्ड हो और साथ में वोटर आईडी कार्ड, इनमें से किसी एक आपको लेके जाना होगा। और ये ओरिजिनल के साथ साथ आपको पांच जो है जीरोक्स यानी फोटोकॉपी भी लेके जाना होगा। उसके साथ आपको क्लास टेंथ के सर्टिफिकेट ओरिजिनल भी और साथ में पांच फोटोकॉपी। चलिए और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना होगा। Marksheet of class tenth, class tenth के मार्कशीट और ओरिजिनल सर्टिफिकेट दोनों आपको लेके जाना होगा। उसके साथ ही कास्ट सर्टिफिकेट और डोमिसाइल भी आपको लेके जाना होगा, डोमिसाइल सर्टिफिकेट। उसके बाद आपको date of birth certificate, print out of application form, ये सभी वो डॉक्यूमेंट्स हैं जो रिक्वायर किए गए हैं, आपको लेके जाना ही है। तो आज का यही कुछ आप लोगों का प्रश्न था, इन्हीं प्रश्न को देखते हुए आज का ये डेडिकेटेड क्लास रहा। और आप लोग अपनी राय जरूर दें कि सबसे पहले आपको ये बता दें कि GDS का जो है ये साल में बहुत वैकेंसी निकालती है और आप लोगों का क्या राय है कि ये इस बार जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि डॉक्यूमेंट्स का जो है ये अपलोड करते समय बहुत ऐसे अभ्यर्थी हैं जो अपना गलत मार्क्स अपलोड कर देते हैं। इस पे एग्जाम होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, अपनी राय आप कमेंट में ज़रूर बताएं। चलिए इसी के साथ आज का क्लास को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं इसी तरह के अपडेट के साथ। यदि अभी तक आप लोग इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, इसी तरह के अपडेट मिलती रहती है। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।